tolereance. फ्रेंड्स, आप सभी ने ये वर्ड सुना होगा, tolereance मीन्स सहनशीलता, यानी कि हम अपने आसपास के लोगों को कितना सहन कर सकते हैं, कितनी चीज़ों को बर्दाश्त कर सकते हैं। और ये अपने आप में कहीं ना कहीं फ्रेंड्स एक गुण होता है कि हम दूसरों को बहुत ही सहज तरीके से लेते हैं, हम उनको माफ़ कर पाते हैं और चीज़ों को बर्दाश्त करने की क्षमता हमारे अंदर खूब है। बट यहाँ पे प्रश्न यही आ रहा है कि जो बर्दाश्त करने की क्षमता है वो कितनी होनी चाहिए और हमें कब तक बर्दाश्त करना चाहिए, यानी कि इसका भी कोई थ्रेशहोल्ड है, यानी कि कब इसमें अलार्म बज जाना चाहिए कि भाई अब बर्दाश्त बिल्कुल नहीं करना है। फ्रेंड्स, इसमें जो सबसे पहली चीज़ मैं ले रही हूँ कि कई बार हमारे आसपास बहुत ही टॉक्सिक एटमॉस्फेयर होता है, यानी कि जो एटमॉस्फेयर होता है पूरे तरीके से टॉक्सिक लोगों से भरा पड़ा होता है, यानी कि वो एब्यूसिव तो होते ही होते हैं, इवन वो मारपीट भी करते हैं, वो हर समय जुबान से भी गंदा बोल रहे होते हैं और हमारे साथ हर तरीके से हमारा शोषण कर रहे होते हैं कि हर समय एक जो एटमॉस्फेयर होता है वो खराब ही होता है, उनके साथ जीना दूभर हो जाता है। और उसी के साथ साथ कई बार क्या होता है, हम ऐसे वर्क एटमॉस्फेयर पे होते हैं, यानी कि हमारा जो कार्य क्षेत्र होता है वो इतना ज़्यादा पॉल्यूटेड हो जाता है जहां पर कार्य करना मुश्किल हो जाता है, यानी कि बर्दाश्त से बाहर हो जाता है। ये दोनों ही सिचुएशन को समझिएगा फ्रेंड्स, बर्दाश्त में कहीं ना कहीं एक अस्त भी छुपा हुआ है, यानी कि लोगों को बर्दाश्त करते करते कई बार क्या होता है हम खुद में अस्त हो जाते हैं। सो फ्रेंड्स, ये लाइफ हमारी है, दूसरे क्या हमारा शोषण करने के लिए ही बने हैं या हम केवल एक कठपुतली मात्रा है कि हमें कोई भी यूज कर सकता है या हमारा शोषण कर सकता है या हमें अस्त कर सकता है। सो फ्रेंड्स, अब बर्दाश्त करना बंद करिए और अपने आप को अस्त करने के बजाय उदय करिए, यानी कि अपने को राइज करिए, अपने आप को उस एटमॉस्फेयर से निकाल कर किसी तरीके से जिंदा रखिए। सेकंड पॉइंट ले रही हूँ कि कई बार हमारी जो लाइफ होती है, हमारे आसपास के जो लोग होते हैं वो बुरी तरीके से डिसऑनेस्ट होते हैं। डिसऑनेस्ट का मतलब जरा सा समझिएगा कि वो पूरे तरीके से हमारे प्रति लॉयल नहीं होते हैं। पर मैं एग्जाम्पल देना चाहूंगी कि कपल्स का, कि एक पर्सन तो बिल्कुल सही है लेकिन दूसरा पर्सन किसी भी हद तक बेवकूफ़ बनाने में <laughs> कोई कसर नहीं छोड़ रहा है, यानी कि वो अपने संबंध के प्रति पूरे तरीके से निष्ठावान नहीं है। और यहाँ पर अगर आपको समझ में आ रहा है और तब भी आप जानते बूझते आप केवल रिश्ते को बचा रहे हैं और आपको लग रहा है नहीं भाई इसके बगैर तो जिया नहीं जा सकता क्योंकि मैं तो बहुत प्यार करती हूँ या बहुत प्यार करता हूँ। सो फ्रेंड्स, ये <laughs> आपकी गलतफहमी है, क्योंकि वो इंसान तो धरती का बोझ है ही है क्योंकि वो गलत इंसान है। उसी के साथ साथ आप उस बोझ को अपने सर पर लिए हुए हैं। ऐसे इंसान के साथ क्या जीना जो ऑनेस्ट ही नहीं है या आपको केवल बेवकूफ़ बना रहा है या केवल आपको यूज कर रहा है। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, कई बार हम बहुत ही डबल स्टैंडर्ड लोगों के साथ घिरे हुए होते हैं, यानी कि वो रियल में तो कुछ और होते हैं लेकिन सबके सामने कुछ और पोज कर रहे होते हैं।
अपने आप को आइडियल शो कर रहे होते हैं, अपने आप को हर चीज़ में सही साबित करते हैं। सो फ्रेंड्स, इस तरीके के जो लोग होते हैं अपनी छवि के साथ तो कभी कोई खिलवाड़ नहीं करते हैं, यानी कि वो समाज में अपनी मान प्रतिष्ठा का पूरा ध्यान रखते हैं। लेकिन मैंने शुरू में जो बोला है कि वो डबल स्टैंडर्ड होते हैं, रियल में कहीं ना कहीं हमारा शोषण कर रहे होते हैं, यानी कि हमारी इमेज खराब करके अपनी इमेज सही कर रहे होते हैं। सो ऐसे लोग भी अगर आपके आसपास हैं सो मैं आपको कहूंगी कि तुरंत उनको बर्दाश्त करने के बजाय उनसे छुटकारा पाने की कोशिश करें। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, कई बार हम कुछ लोगों के साथ काम करते हैं, कुछ लोगों के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, बट उनकी फितरत में बेईमानी या एक्सक्यूजेस नाम की चीज़ होती है, यानी कि वो बेईमान तो फितरत से होते ही होते हैं। The same way हर चीज़ के पीछे उनके पास कोई ना कोई एक्सक्यूज़ होता है, कोई ना कोई बहाना होता है, यानी कि वो मान कर चलते हैं कि हमें बेवकूफ़ बनाना बहुत ही आसान है। हम सोचते हैं कि दुनिया में सारे लोग ऐसे ही हैं और ऐसे लोगों को ही बर्दाश्त करना पड़ता है और ऐसे लोगों से ही काम चलाना पड़ता है। सो फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है। जब आप ढूंढने चलेंगे, जब आप काम करेंगे, सो आपको ऑनेस्ट लोग भी मिलेंगे और उसी के साथ साथ काम करने वाले लोग भी मिलेंगे। सो इस तरीके के बेईमान और अवसरवादी लोगों से भी बचिएगा और उनको कतई बर्दाश्त मत करिएगा। साथ फ्रेंड्स, कई बार हमारी खुद की आदत पड़ जाती है सेल्फ कंडेमनेशन की, यानी कि खुद को क्रिटिसाइज करना, खुद को हर समय कुछ कुछ बुरा भला बोलना, यानी कि दुनिया में कुछ भी गलत हो रहा है, कुछ किसी के साथ भी हो रहा है या कुछ भी अनर्थ हो गया, सो भाई सब हमारी वजह से हुआ, यानी कि कोई दूसरा हमें नहीं बोल रहा है, लेकिन हम अपने आप को ही क्रिटिसाइज करने के लिए काफ़ी हैं। सो फ्रेंड्स, अगर ये गलती जानते बूझते आपके अंदर डेवलप हो रही है, प्लीज़ यहाँ पर मैं कहूँगी कि दूसरों को बर्दाश्त करने की तो छोड़िए, खुद की अपनी इस आदत को बर्दाश्त करना छोड़ दीजिए और इसके साथ रहना कतई नहीं है। ये साथ साथ फ्रेंड्स, हमारे साथ कई बार ऐसे लोग होते हैं जो केवल और केवल हमारे काम में निबलिंग करते हैं, यानी कि उंगल मारते हैं या हमें क्रिटिसाइज करते हैं। उनके हिसाब से हम जीरो बटा सन्नाटा होते हैं, <laughs> यानी कि हमारा कोई वजूद नहीं होता है और हम जो भी काम करते हैं गलत करते हैं। सो फ्रेंड्स, इस तरीके के लोग, पहले कहा जाता था निंदक नियरे राखिए, अरे भाई निंदक तो नियरे राखिए और निंदक रखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, निंदक तो अपने आप ही प्रेजेंट हो जाते हैं। बट यहाँ पर बात यह है कि जो निंदक हैं इनको किस हद तक बर्दाश्त करना है, यानी कि अगर सर से पानी ऊपर हो रहा है और हर समय केवल और केवल ये क्रिटिसाइज कर रहे हैं, केवल और केवल ये हमारी लाइफ में नेगेटिविटी क्रिएट करते हैं, इनकी वजह से कभी भी कहीं भी डेवलप नहीं होते हैं। इस तरीके के लोगों से भी तुरंत छुटकारा पाने की कोशिश करिएगा और इनको बर्दाश्त मत करिएगा। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, ये जो निंदक वाली बात बोली है, इसी के साथ साथ कई लोग ऐसे होते हैं जिनके लिए हम गॉसिप्स का केंद्र होते हैं, यानी कि उन्हें कुछ भी चटपटी खबरें चाहिए होती हैं, सो खबरों का जो स्रोत होते हैं वो हम ही होते हैं।
यानी कि हमारी लाइफ में कुछ घटा होता है या हमारी लाइफस्टाइल अलग होती है या हमारे जीने का तरीका ही अलग होता है, सोचने का तरीका अलग होता है, जो इन लोगों को रास नहीं आता, क्योंकि ये तो लीक वाले लोग होते हैं, घिसी पिटी एक लाइफ जी रहे होते हैं या घिसे पिटे ही होते हैं। सो इनको कुछ नहीं मिलता है, सो ये हमारे बारे में गॉसिप्स करते हैं। गॉसिप्स होती हैं फ्रेंड्स, ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन, दूसरे पर्सन से तीसरे पर्सन, यानी कि जो खबरों का पुलिंदा होता है और हमारे बारे में चीज़ें उड़ाई जाती हैं, क्या की क्या बन जाती हैं और क्या की क्या न्यूज़ उड़ जाती है कुछ पता नहीं होता है। गॉसिप्स का पुलिंदा उड़ते उड़ते कहीं भी पहुंच जाता है। तो मैं शुरू में तो आपसे कहूंगी इग्नोर करिए, लेकिन जब कभी आपको लग जाए कि भाई सर से पानी ऊपर हो रहा है और ये आपकी इमेज के साथ खिलवाड़ हो रहा है, तो वहां पर ऐसे लोगों को बर्दाश्त मत करिएगा। समय निकाल कर उचित शब्दों में उनको ठीक से समझा जरूर दीजिएगा। जो नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है इसको थोड़ा सा समझिएगा। यहाँ दूसरे रिस्पॉन्सिबल नहीं है, यहाँ पर क्या है कि हमने अपनी लाइफ स्टाइल को ऐसा करा हुआ है कि एक बोर्डम सा क्रिएट हो गया है। हर समय हम एक ही तरीके की चीज़ों पे रह रहे हैं, हर समय एक ही तरीके का काम कर रहे हैं, लाइफ में कुछ भी फन नहीं है, लाइफ में कुछ भी एक्साइटमेंट नहीं है, लाइफ में कुछ भी नया नहीं है और कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है, बस जीने के लिए जी रहे हैं, काम करने के लिए कर रहे हैं और चलने के लिए चल रहे हैं। सो फ्रेंड्स, जब कभी लग जाए कि भाई ये रोबोटिक लाइफ हो गई है, कई बार तो हम अपने समझाने के लिए यही कहते हैं कि भाई दूसरे भी तो यही कर रहे हैं, दूसरे भी तो इसी तरीके से जी रहे हैं। नो, not at all. तो जैसे भी जी रहे हैं ये उनका मामला है, बट यहाँ पर बात स्वयं की आ रही है। सो अपने इस बोर्डम को भी बर्दाश्त करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपको खुद के कान अलर्ट करने और बोर्डम भरी लाइफ को आपको फन फिल्ड लाइफ में चेंज करना है। Last but not the least, हमेशा ध्यान रखिएगा कि कई बार नेगेटिव होने के लिए दूसरों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हमारा ये जो अपना दिमाग होता है, हमारी जो ये अपनी सोच होती है और हमारी जो ये अपनी कल्पनाएं होती हैं, ये हमें खुद में ही नेगेटिव करती रहती हैं। यानी कि खुद में पॉजिटिव होते हैं, खुद में नेगेटिव होते हैं। कई बार प्लस माइनस माइनस हो जाता है, नेगेटिव नहीं कर रहे होते हैं, हम खुद को ही नेगेटिव कर रहे होते हैं फ्रेंड्स। सो यहाँ पर अपनी सोच के साथ आगे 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 मत बढ़ते जाइएगा भाई कंट्रोल ही नहीं है, बिना ब्रेक के गाड़ी <laughs> चली जा रही है। सो खुद को थामिएगा, खुद को इस तरीके से बर्दाश्त मत करिएगा, वहीं अपना ऑटो स्विच ऑन करके अपने आप को पॉजिटिविटी में कन्वर्ट करिएगा। तो फ्रेंड्स, नटशेल में सिर्फ और सिर्फ आपको ये मैसेज करना था कि लाइफ बहुत ब्यूटीफुल है, लाइफ बहुत अच्छी है, लाइफ एंजॉय करने के लिए, बर्दाश्त करने के लिए नहीं है। बर्दाश्त करने का एक नेचर है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसकी एक सीमा ज़रूर तय कर लीजिएगा। और हाँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस बात को आप बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा और ऐसे ही लाइफ लेसन्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks a lot for giving me this much time.